नमस्कार दोस्तों मैं संतोस पटेल स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल डिजिटल भंडार पर आज की वीडियो में हम CPCT exam जनवरी 2024 के लिए computer के important questions को समझने वाले हैं यह हमारा CPCT exam जनवरी 2024 के लिए पार्ट नमबर 23 है इस वीडियो में हम CPCT exam के लिए computer से समबंदित 20 important questions को समझने वाले हैं यह सभी वही question हैं जो पहले भी CPCT exam में पूछे जा चुके हैं जब हम एक question को समझते हैं तो उससे समबंदित हमें कई परकार के और भी question तयार करने मिलते हैं आप सभी questions को नोड जरूर करें क्यूंकि पेपर में एक question से समबंदित कई परकार के और भी question बन सकते हैं चलिए शुरुवात करते हैं आज किस वीडियो का देखते हैं आज का हमारा पहला question क्या है पहला question हमसे पूछा गया है computer में सबसे चोटी memory unit कौन सी होती है यह question memory unit से संबंदित है memory unit क्या होती है computer system में जब हम data को store करते हैं तो उस data की मात्तरा को नापने के लिए memory unit का use किया जाता है computer system में जब भी किसी data को store किया जाता है data को transfer किया जाता है तो उसकी quantity को उसकी मात्तरा को measure करने के लिए या नापने के लिए memory unit का use किया जाता है memory unit का use data की quantity को measure करने के लिए किया जाता है computer में कई प्रकार की memory unit use की जाती है हमसे पूछा गया है सबसे चोटी memory unit कौन सी होती है computer system के अंदर सबसे चोटी memory unit होती है bit computer system में सबसे चोटी memory unit होती है bit bit का full form होता है binary digit bit का full form होता है binary digit bit का full form क्या है binary digit bit कंप्यूटर में सबसे चोटी memory unit होती है bit दो ही होती है 0 और 1 जिने हम binary number भी कहते हैं तो computer के अंदर सबसे चोटी memory unit होती है bit इस question का answer होगा option number C आपको यहाँ पर कई और question भी तयार करने है सबसे चोटी memory unit तो bit है bit का full form होता है binary digit जब 4 bit मिलते हैं 4 bit 4 bit से मिलकर एक nibble create होता है जब 4 bit मिलते हैं तो एक nibble create हो जाता है जब 8 bit मिलते हैं 8 bit तो एक byte create हो जाता है मतलब 4 bit से के गुरप को nibble कहा जाता है और 8 bits के गुरप को byte कहा जाता है एक byte में 8 bit होते हैं जबकि एक निबल में 4 बिट होते हैं, जब 1024 बाइट मिलते हैं, तो एक केवी क्रियेट हो जाता है, केवी मतलब किलो बाइट, जब 1024 बाइट मिलते हैं, तो एक केवी मतलब किलो बाइट क्रियेट हो जाता है, और भी मेमोरी यूनिट होती हैं, जैसे कि MB मतलब मेगा बाइ टी बी मतलाब टेरा बाइट इस प्रकार से कई memory unit होती है हमसे पूछा गया था सबसे छोटी memory unit कौन सी है वह होती है बिट बिट जिसका full form होता है binary digit तो इस question का answer होगा option number C बिट देखते हैं हमारे next question को next question है new document create करने के लिए किसे shortcut की का उपयोग किया जाता है new document create करने के लिए किसे shortcut की का उपयोग किया जाता है बहुती basic सा simple सा question है MS Word से question पूछा गया है new document create करने के लिए किसे shortcut की का उपयोग किया जाता है new document मतलब एक नई फाइल यदि हमें बनानी है तो हम कौन सी shortcut की use करेंगे maximum software में new file create करने के लिए control plus n shortcut की का use किया जाता है control plus n MS Word में new document को बनाने के लिए control plus n shortcut की का use किया जाता है new option file menu में प्राप्त होता है new document मतलब msword की file को बुला जाता है document msword में एक नई file बनाने के लिए हम control plus n shortcut की का use करते हैं जिससे एक नई file create हो जाती है और new option file menu के अंतरगत प्राप्त होता है control o open option की shortcut की होती है open की control plus p print option की shortcut की होती है control plus k hyperlink की shortcut की होती है hyperlink control n new file के लिए control o open option के लिए control p print option के लिए और control plus k hyperlink option की shortcut की होती है जिस question का answer होगा option number a control plus n दिखते हैं हमारे next question को next question है निम्न मैं से कौन एक modifier key का example है निम्न मैं से कौन एक modifier key का example है यह question keyword से संबन्दित है हमें यहां पर 4 key दी गई है keyword के 4 key दी गई है और हमसे पूछा गया है निम्नमेंसे कौन एक modifier की है Keyword क्या है Keyword? Keyword जो की एक input device होती है Keyword एक input device होती है Keyword के द्वारा कई प्रकार के data को computer में input किया जाता है Keyword में कई प्रकार की की होती है जैसे A से लेकर Z तक alphabetical की होती है 0 से लेकर 9 तक numerical की होती है app1 से लेकर app12 तक function की होती है इसी प्रकार से कई हमारे keyword में toggle की होती है और कई होती है modifier की हमें 4 key के नाम दिये गए है हमसे पूछा गया है निम्नमेंसे कौन एक modifier की है modifier की कौन सी की होती है इसमें modified वर्डार आ है modified मतलब ऐसी की जो other key की working को change कर देती है modify कर देती है modifier मतलब बदल देना ऐसी की जो किसी दूसरी key की working को बदल देती है modify कर देती है वह कहलाती है modifier की जैसे आप यदि अपने keyword से A को type करेंगे A को press करेंगे तो A type हो जाएगा जब आप A वाली key को press करेंगे तो computer में A type होगा लेकिन यदि आप A को control के साथ press करेंगे तो control A select all की shortcut की बन जाएगा ऐसे ही यदि आप C को press करें C वाले बटन को तो C type होगा लेकिन यदि control के साथ इसको press करें तो यह copy की shortcut की बन जाएगा मतलब ऐसी की जो other key की working को modify कर देती है change कर देती है वह कहलाती है modifier की जिनका उपयोग जर्नली shortcut की बनाने में किया जाता है shortcut की और यह की कौन-कौन सी होती है alt की, shift की, control की यह कहलाती है हमारी modifier की alt की, shift की, control की यह modifier की होती है जिनका उपयोग जर्नली shortcut की बनाने में किया जाता है तो इस question का answer होगा, option number A, alt key, alt key, shift key और control key, modifier key के example होते हैं, तो इस question का answer होगा, option number A, alt key, देखते हैं हमारे next question को, next question है, निमन मैं से कौन एक graphics file format है, यह question file format से संबंदित है, file format से, file format को extension भी कहा जाता है, file format या extension, file के type को represent करता है, file के प्रिकार को बताता है, जब भी हम कोई file बनाते हैं, create करते हैं, save करते हैं, तो हमें एक file का नाम देना होता है, और file के नाम के बाद dot sign आता है, इसके बाद file का extension आ जाता है, मतलब जब भी कोई file create होती है, तो इस file के नाम में हमें एक नाम देना होता है, और automatic एक extension, add हो जाता है, extension यह represent करता है, कि file किस प्रकार की है, file का प्रकार बताता है, extension, extension को file format भी बोला जाता है, हमें यहां पर चार extension दिये गए हैं, हमसे पूछा गया है, निम्नमेंस से कौन एक graphics file format है, graphics file format मतलब, images के साथ, चित्रों के साथ use होता है, option number a है, dot rtf, dot rtf, wordpad software का extension होता है, dot rtf, जिसका full form होता है, rich text format, option number b है, dot txt, dot txt, notepad software का extension होता है, notepad का, जिसका मतलब होता है, text only file, text only file, dot bat, batch file का extension होता है, batch file का, मतलब हमारा answer होगा, option number c, option number c, dot png, dot png, एक graphics file format है, जिसका full form होता है, portable network graphics, portable network graphics, dot png, एक graphics file का extension है, जिसका full form होता है, portable network graphics, तो इस question का answer होगा, option number c, दिखते हैं हमारे, next question को, next question है, निम्न लिखित में से, कौन से computer का उपियोग, बड़े संस्थानों और सरकारी एजिंसियों, जैसे bank, railway, आदी द्वारा, बहुत बड़ी मात्रा में, डेटा को संभानने के लिए किया जाता है, यह question types of computer से पूछा गया है, types of computer, आपने computer के types पड़े होंगे, जो की होते हैं, application के आधार पर, purpose के आधार पर, site के आधार पर, application के आधार पर, computer के तीन प्रिकार होते हैं, एक होता है analog computer, एक होता है digital computer, एक होता है hybrid computer, application के आधार पर, computer को तीन भागों में माता गया है, एनालोग कम्प्यूटर, डिजिटल कम्प्यूटर और हाइबरेट कम्प्यूटर, परपस के आधार पर, कम्प्यूटर दो प्रिकार के होते हैं, एक होते हैं जर्नल परपस कम्प्यूटर, एक होते हैं स्पेशल परपस कम्प्यूटर, और कम्प्यूटर का तीसरा टाइप हो होता है size के आधार पर, एक type हो गया application के आधार पर, एक हो गया purpose के आधार पर, तीसरा type होता है size के आधार पर, size के आधार पर computer चार प्रकार के होते हैं, micro computer, mini computer, mainframe computer और super computer, computer के जो type हैं, उनको तीन भागों में बाटा गया है, एक type होता है application के आधार पर, जिसमें आता है analog computer, digital computer, hybrid computer, दूसरा टाइप होता है purpose के आधार पर, उद्देश के आधार पर, जिसमें एक होते है journal purpose computer, एक होते है special purpose computer, और तीसरा टाइप होता है size के आधार पर, size के आधार पर 4 प्रकार के computer होते हैं, micro computer, mini computer, mainframe computer और super computer, हमसे जो question पूछा गया है, यह types of computer पर ह अधारित है question क्या है निमनलिकित में से कौन से computer का उपयोग बड़े संस्थानों में मतलब बड़ी organization में और government agencies यो में जैसे कि bank में railway में बहुत अधिक मात्रा में data को handle करने के लिए किया जाता है जो size के आधार पर computer है उनमें सबसे छोटा सबसे slow और low processing बाला computer होगा micro computer उससे थोड़ा अच्छा computer होगा mini computer उससे और अच्छा computer होगा mainframe computer और सबसे अच्छा तो होगा super computer तो हमें यहाँ super computer तो option में दिया नहीं गया है तो answer क्या हो जाएगा mainframe computer mainframe computer एक ऐसा computer है जो बहूत fast speed में वर्क करता है बहुत सारी process को multiple process को एक साथ execute करता है और यह special work को complete करने के लिए use किया जाता है जो बड़ी-बड़ी organization है agencies है वह बहुत अधिक मात्रा में data को manage करने के लिए process करने के लिए mainframe computer का use करती है तो इस question का answer होगा option number V इनके बाद सबसे अच्छा, सबसे powerful, सबसे महंगा computer होता है super computer size में सबसे बड़ा, speed में सबसे अधिक fast और cost में सबसे महंगा super computer होता है लेकिन वह हमें option में नहीं दिया गया तो इस question का answer होगा option number V mainframe computer जो बड़ी-बड़ी organization होती है agencies होती है वह बहुत अधिक मात्रा में data को handle करने के लिए mainframe computer का उपयोग करती है देखते हैं हमारे next question को next question है MS Excel workbook का default extension क्या है MS Excel workbook का default extension क्या है यह question Excel से पूछा गया है जो की बहुत ही simple question है MS Excel क्या है MS Excel एक spread sheet software होता है spread sheet software MS Excel का use data को row और column में arrange करने के लिए किया जाता है MS Excel में जो file बनती है उस file को कहा जाता है workbook Excel में बनने वाली file को कहा जाता है workbook जिसका default name होता है book 1 Excel की file को कहा जाता है workbook जिसका default name होता है book 1 और Excel में जो workbook बनती है उसका extension होता है .xlsx .xlsx MS Excel में बनने वाली file को workbook कहा जाता है जिसका extension होता है .xlsx तो इस question का answer होगा option number D देखते हैं हमारे next question को next question है निम्न मैं से कौन सा non impact printer का एक प्रकार है यह question printer से संबन्दित है हमें 4 printer क्या नाम दिए गए है और हमसे पूछा गया है निम्न मैं से कौन सा non impact printer का type है Non impact printer printer क्या है printer एक output device है, जो कि हमें hard copy output प्रिदान करती है, printer की दो category होती है, एक होते है impact printer, एक होते है non impact printer, एक होते है impact printer, एक होते है non impact printer, impact printer वह printer होते हैं, जो printing करते समय, sound अधिक करते हैं, आबाज अधिक करते हैं, जबकि non impact printer printing करते समय, sound कम करते हैं, impact printer की speed slow होती है, जबकि non impact printer की speed fast होती है, जो impact printer है, यह low quality का output देते हैं, जबकि non impact printer high quality का output देते हैं, हमें यहाँ पर 4 printer के नाम दिये गए हैं, हमसे पूछा गया है, निम्नमैसे कौन सा non impact printer का प्रिकार है, non impact printer मतलब sound कम करेगा, fast speed में बर्क करेगा, और high quality output देगा, वय होगा यहाँ पर, thermal printer, thermal printer, क्यूंकि chain printer तो एक impact printer है, band printer भी impact printer है, drum printer भी impact printer है, जबकि thermal printer, laser printer, inkjet printer, यह हमारे होते हैं, non impact printer, तो इस question का अंसर होगा, option number C, thermal printer, एक non impact printer का प्रिकार है, देखते हैं हमारे अगले प्रेशन को, next question हम से पूछा गया है, किसी object की properties को access करने के लिए, निम्न में से, किस mouse तकनीक का उप्योग किया जाता है, किसी object की properties को access करने के लिए, निम्न में से, किस mouse तकनीक का उप्योग किया जाता है, एक question हम से पूछा गया है, कि किसी object की properties को, किसी object मतलब, कोई file हो सकती है, कोई folder हो सकता है, कोई software हो सकता है, कोई icon हो सकता है, हमें उसकी properties को यदि access करना है तो हमें mouse से किस तकनीक का उपयोग करना होगा कोई file है, कोई folder है, कोई icon है और यदि आप उसकी properties देखना चाहते हो तो आपको mouse से उस पर right click करना होता है जब आप किसी object पर right click करते हो तो सबसे नीचे last में properties नाम का एक option मिलता है जहां से आप उस object की properties को देख सकते हो मतलब इस question का answer होगा option number C, किसी object की properties को mouse से access करने के लिए हमें उस object पर right click करना होता है और यदि आप किसी object की properties shortcut की से access करना चाहते हो तो shortcut की होती है alt plus enter alt plus enter आपको जिस object की properties देखनी है पहले उसे select करें और keyboard से alt plus enter को press कर देए मतलब mouse से properties को देखना है तो right click करना पड़ेगा और keyboard shortcut क्या है इसके लिए alt plus enter हमें से practically देख सकते हैं यह हमारे computer system का desktop है यहाँ पर बहुत सारे object है file, folder, icon है हम किसी भी object की property यदि mouse से देखना चाहते हैं तो हम उस object पर right click करेंगे और सबसे नीचे एक option होता है properties यहाँ से हम इस object की properties को देख सकते हैं मतलब mouse से properties को देखने के लिए हमें right click करना पड़ा और यदि हम keywords से यह कारे करना चाहें तो पहले हम object को select करेंगे इसके बाद हम alt plus enter को press कर देंगे alt plus enter से उस object की properties open हो जाती है तो इस question का अंसर होगा option number C right click देखते हैं हमारे अगले प्रशन को next question है Linux में कौन सी directory में बिसेस device file होती है Linux में कौन सी directory में बिसेस device file होती है यह question Linux से पूछा गया है Linux में कौन सी directory में directory मतलब folder folder को ही बोला जाता है directory में बिसेस मतलब special device file होती है यह question Linux से पूछा गया है Linux क्या है Linux एक operating system है Linux एक system software है Linux एक free software है Linux एक open source software है Linux को Linux Torvalds के द्वारा उननिस सो इंक्यानवे में बनाया गया था Linux एक operating system है Linux एक system software है Linux एक free software है Linux एक open source software है Linux को Linux Torvalds के द्वारा उननिस सो इंक्यानवे में बनाया गया था जब हम Linux को install करते हैं तो Linux के साथ कुछ folder भी create हो जाते हैं folder मतलब directory जब Linux को install किया जाता है तो हमें automatic कुछ folder कुछ directory create करके दिये जाते हैं यह कहलाते हैं Linux के standard directory Linux के standard directory जो कि Linux के द्वारा दिये जाते हैं कई परकार की होती है हमसे पूछा गया है Linux में कौन सी directory में बिसेश device file होती है यहां device वड़ा रहा है और आप चारों option को ध्यान से देखें तो एक directory है div directory div directory मतलब device file को store करती है device file को मतलब इस question का answer होगा option नमबर भी div directory में device file को store किया जाता है जबकि user directory में user program को store किया जाता है temp directory में temporary files को store किया जाता है और bin directory में binary files को executable files को store किया जाता है तो इस question का अंसर होगा option number B dip directory देखते हैं हमारे अगले प्रशन को next question हमसे पूछा गया है निमने लिखित में से कौन सा application software का एक उधारन है निमने लिखित में से कौन सा application software का एक उधारन है यहाँ पर हमें 4 software के नाम दिये गये हैं और हमसे पूछा गया है निमने लिखित में से कौन सा एक application software का उधारन है software से सम्बंदित question है software क्या होता है software software होता है group of instructions group of instructions मतलब computer को दिये गए निर्देशों के समुहों को software कहा जाता है एक software multiple instructions का group होता है मतलब निर्देशों के समुहों को software कहा जाता है software की दो category होती है दो category होती है software की एक होते हैं system software एक होते हैं application software system software वह software होते हैं जो system के लिए आवसक होते हैं जिनके बिदा हमारा system work नहीं कर सकता जैसे की operating system जबकि application software कौन से software है वह software जो user की आवसकताओं को पूरा करते हैं या किसी fix work को complete करते हैं वह कहलाते हैं application software हमें 4 software के नाम दिये गए हमसे पूछा गया है निमनलिखित में से कौन सा application software का उधारण है यहाँ पर windows तो एक operating system है windows operating system में मतलब system software है linux भी operating system में मतलब system software है dos भी operating system है मतलब यह भी system software है dos का full form होता है disk operating system dos operating system है linux operating system है windows operating system है मतलब answer होगा option number a tally tally एक application software का उधारण है जिसका उपयोग accounting work में किया जाता है this question का answer होगा option number a tally tally एक application software का उधारण है देखते हैं हमारे अगले प्रश्न को next question है ms excel में कौन सा function किसी संक्या का factorial देता है ms excel में कौन सा function किसी संक्या का factorial देता है Excel से question पूछा गया है कि Excel में कौन सा function किसी number का factorial प्रदान करता है MS Excel का question है MS Excel में data पर calculation करने के लिए कई प्रकार के function यूज किये जाते हैं हमसे पूछा गया है ऐसा कौन सा function है जिसका उपयोग factorial calculate करने के लिए किया जाता है factorial क्या होता है for example यदि हमें 5 का factorial निकालना है तो हम 5 का factorial कैसे निकालेंगे 5 से 1 कम करेंगे 4 और इसमें गुणा कर देंगे 4 से 1 कम करेंगे इसमें गुणा करेंगे एक कम करेंगे इसमें गुणा करेंगे ऐसे हमें कम करते जाना है एक तक और सभी नंबर का आपस में गुणा कर देना है मतलब 5 से एक कम किया 4, 4 से एक कम किया 3, 3 से एक कम किया 2, 2 से एक कम किया 1 एक तक करना है, जीरो तक नहीं करना है, क्योंकि जीरो में गुणा करेंगे, तो सब जीरो हो जाएगा, अब इनका गुणा कर देंगे, तो पंचो का 20 हो जाएगा, 20 तिया 60, 60 दुनी 120, 120 हमारा आंसर आना चाहिए, ऐसी मालों हमें 4 का फैक्टॉरियल निकालना तो, 4 से 1 कम कर स्वाट में लिखा जाता है फैक्ट, मतलब MS Excel में फैक्ट नाम का फैक्टॉरियल निकाल सकते हैं, इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं एक्सल में, चलते हैं एक्सल पर, यह हमारा MS Excel सौप्टवेर है, यदि हमें एक्सल में किसी भी नंबर का फैक्टॉरियल निकालना ह तो हम equal के साथ fact function को type करेंगे और यहाँ पर वो number दे देंगे जिस number का हमें factorial निकालना है हमने fact function को लगाया और number दिया 5 अब हम enter की को press करेंगे तो हमें 5 का factorial निकाल कर दे दिया जाता है मतलब Excel में factorial calculate करने के लिए fact function का use किया जाता है इस question का answer होगा option number C देखते हैं हमारे अगल प्रेशन को next question है निमने लिखित में से कौन सा device पूरे computer system के लिए संचार माध्यम है और system unit में रखा गया है यह question hardware से संबंदित है हमें 4 device के नाम दिये गए है और हमसे पूछा गया है निमने लिखित में से कौन सा device मतलब hardware part complete computer system के लिए communication media है और system unit में रखा गया है answer होगा option number a motherboard motherboard हमारे computer का एक hardware part होता है जो computer system की सभी devices को आपस में connect करता है आपने देखा होगा हमारे computer के साथ एक monitor होता है monitor के साथ हमारे पास एक box भी होता है इस box को ही कहा जाता है system unit या इसे cabinet भी कहते हैं इसके अंदर लगी होती है motherboard motherboard एक printed circuit board होता है जिसमें कई प्रकार के slot होते हैं कई प्रकार के port होते हैं motherboard में हम RAM को लगाते हैं ROM इसमें inbuilt होती है CPU मतलब processor को लगाते हैं और इसमें कई प्रकार के port होते हैं जिनसे अलग अलग devices को connect कर दिया जाता है मतलब motherboard एक ऐसी device है जो पूरे computer system के लिए communication कराता है और इसे system unit के अंदर रखा गया होता है तो इस question का answer होगा option number A motherboard RAM का full form क्या होता है random access memory ROM का full form क्या होता है read only memory तो इस question का answer होगा option number A motherboard देखते हैं हमारे अगले प्रश्न को next question है RAM के संदर्ब में निम्न मैं से कौन सा कथन गलत है RAM के संदर्ब में निम्न मैं से कौन सा कथन गलत है हमें यहाँ पर RAM से related चार statement दिये गए हैं और हमें बताना है कौन सा statement false है गलत है RAM से संबंदित question है RAM क्या है RAM हमारे computer की एक primary memory होती है primary memory जिसे हम man memory भी कहते है RAM का full form random access memory होता है RAM एक volatile memory होती है RAM में data को temporary store किया जाता है RAM एक volatile memory है मतलब ice time memory है RAM में data को temporary store किया जाता है जब हम किसी application को किसी program को open करते हैं तो वह RAM में store हो जाता है मतलब current time पर CPU के द्वारा जिस data का use किया जा रहा होता है वह data RAM में store हो जाता है हमें RAM से संबंदिच चार statement दिये गए है हमें बताना है कौन सा गलत है option number एक क्या है RAM CPU द्वारा प्रत्यक्चिताह एक्सिस येवल है RAM CPU द्वारा प्रत्यक्चिताह एक्सिस येवल है मतलब RAM को CPU द्वारा direct access किया जाता है यह statement तो सही है RAM एक primary memory है और primary memory direct CPU से जुड़ी होती है तो यह तो सही है option number भी क्या है RAM computer की secondary memory का हिस्सा है यह statement गलत है यही कथन गलत है RAM तो primary memory का हिस्सा है secondary memory का हिस्सा नहीं है हमारा answer यही होगा हम option number C को भी check कर लेते हैं RAM का उपयोग उस data को store करने के लिए किया जाता है जो बरतमान में CPU द्वारा process किया जाता है यह भी सही है RAM में बह डेटा store होता है जो current time पर CPU यूज़ कर रहा होता है option number D क्या है RAM एक ASTi memory है तो यह भी सही है RAM एक volatile memory होती है मतलब आयस्था ही होती है answer होगा option number B RAM computer की secondary memory का हिस्सा नहीं है primary memory का हिस्सा है देखते हैं हमारे अगले प्रश्न को next question है USB pen drive के संदर्व में निम्न में से कौन सा कथन गलत है USB pen drive के संदर्व में निम्न में से कौन सा कथन गलत है यहाँ पर यह question भी memory से संबंदित है हमसे पूछा गया है USB pen drive के संदर्व में निम्न में से कौन सा statement false है USB का full form क्या होता है universal serial bus universal serial bus USB का full form होता है universal serial bus pen drive pen drive क्या है pen drive एक secondary memory device है secondary memory का टाइप है pen drive secondary storage डवाईच है pen drive secondary memory के अंतर कत आती है जो कि data को permanent store करती है pen drive को flash drive بھی कहा जाता है pen drive को USB drive भी कहा जाता है pen drive को portable drive भी कहा जाता है portable drive मतलब इसको आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते है pen drive को thumb drive भी कहा जाता है pen drive को कई नाम से जाना जाता है pen drive एक secondary memory का type है जो की permanently data को store करती है pen drive को flash drive भी कहा जाता है USB drive भी कहा जाता है portable drive भी कहा जाता है और thumb drive भी कहा जाता है हमसे बोला गया है pen drive से सम्बंदित चार statement है कौन सा गलत है हमें बताना है option number A क्या है यह एक portable storage space device है जो आपके storage आवसकताओं की देखवाल करने में सक्चम है यह statement तो सही है यह एक portable storage space device है जो आपकी storage आवसकताओं की देखभाल करने में सक्चम है pen drive portable storage device तो है जिसको हम आसानी से यहां से बहाँ move कर सकते हैं option number भी क्या है एक pen drive में 120 GB और इससे भी अधिक data store किया जा सकता है यह भी सही है market में pen drive अलग-अलग capacity की आती है जैसे 32 GB, 64 GB, 128 GB इससे ज़्यादा capacity की भी आती है तो यह statement भी सही है एक pen drive में 120 GB और इससे भी अधिक data store किया जा सकता है यह सही है statement option number C क्या है इसका उप्योग mobile storage device के रूप में किया जाता है mobile storage device मतलब ऐसी device जिसको आसानी से यहां से बहाँ ले जाया जा सकता है भै क्या हलाती है mobile storage device यह भी सही है मतलब answer होगा option number D यह एक आस्थाई storage device है आस्थाई मतलब क्या pen drive data को temporary store करती है नहीं pen drive तो data को permanent store करती है मतलब option number D गलत है यही हमारा answer होगा जो pen drive है भै पर्मानेंटली data को store करती है temporary store नहीं करती है देखते हैं हमारे अगले प्रेशन को नेक्ट कॉस्चन है बन जीरो बन बन के बन का पूरक क्या होगा हमें एक binary number दिया गया है बन जीरो बन बन और हमसे बोला गया है इसका बन का पूरक क्या होगा बन का पूरक बन का पूरक यह question बन्स compliment से पूछा गया है करना सीखा है हमें यहाँ पर एक binary number दिया गया है binary number है क्यूंकि इसमें बन और 0 है इसका हमें बन का पूरक बताना है बन का पूरक मतलब compliment बताना है हमने previous वीडियोस में भी first compliment या buns compliment को calculate करना सीखा है जो की बहुत ही आसान है इस question को solve करना बहुत ही आसान है जब भी आपको पूछा जाता है तो आपको question में जहां जहां पर बन दिया गया है उसको 0 में बदलना है जहां 0 दिया गया है उसकोATHAN में बन में बदलना है आपका answer आजाएगा बन चौम्प्लिमेंट कैसे निकालते है जो भी question में आपको number दिये गये है बन को 0 से बदल दीजिए 4 को बन से बदल दीजिए आपका आंसर आ जाएगा हमें question क्या दिया गया था बन 0 बन बन तो हमने बन को 0 से बदला 0 को बन से बदला बन को 0 से बदला या हमारा answer आ गया किसी भी binary number का first compliment या बन का पूरक निकालने के लिए आपको question में दिये गए सभी number को बन को 0 से बदल देना है 0 को बन से बदल देना है हमारे इस question का आंसर होगा option number A 0 1 0 0 हमारा first compliment होगा या बन्स compliment होगा तिस question का आंसर होगा option number A देखते हैं हमारे अगले प्रश्न को next question है निम्न मैं से कौन सी secondary computer memory है यह question memory से संबंदित है हमें चार memory के नाम दिये गए हैं और हमें यहाँ पर बताना है निम्न मैं से कौन सी secondary computer memory है computer की memory को दो भागों में बाटा गया है कुछ होती है primary memory कुछ होती है secondary memory primary memory वह memory होती है जो direct CPU से connect होती है जबकि secondary memory वह memory होती है जो direct CPU से connect नहीं होती है primary memory की speed fast होती है secondary memory की speed slow होती है primary memory में कम मात्रा में data को store किया जाता है जबकि secondary memory में अधिक मात्रा में data को store किया जाता है हमें यहाँ पर बताना है निम्नमें से कौनसी secondary computer memory है RAM तो एक primary memory है जिसका full form होता है random access memory, cache memory भी एक primary memory है register भी एक primary memory है मतलब answer होगा option number D hardix hardix एक secondary memory है जो की permanently data को store करती है hardix को magnetic disk भी कहा जाता है magnetic disk hardix secondary memory है permanently data को store करती है और यह एक magnetic disk भी होती है RAM, cache और register यह तीनों ही primary memory है RAM का full form होता है random access memory register एक ऐसी primary memory है जो की computer में सबसे छोटी और सबसे fast memory होती है तो इस question का answer होगा option number D hardix दिखते हैं हमारे अगले प्रशन को next question है blank में system सुरक्चा के संदर्व में उपयोग करता या समुहूं और संबंद अनुमतियों के बारे में जानकारी होती है blank में system सुरक्चा के संदर्व में उपयोग करता या समुहूं और संबंद अनुमतियों के बारे में जानकारी होती है हमसे question पूछा गया है blank में system security के reference में users या group और related permission के बारे में information होती है यह question access control system से पूछा गया है access control system access control system एक ऐसा system होता है जो कि यह check करता है कि किस user को किस resource का access दिया गया है या नहीं दिया गया है मतलब कोई user किस resource को access कर सकता है या नहीं कर सकता है यह check करने के लिए access control system का use किया जाता है access control system यह decide करता है यह check करता है कि किस user को किस resource को access करने की permission दी गई है और access control system में एक entry होती है access control entry access control entry जिसमें यह जानकारी होती है कि किस user को या किस group को किस resource का access या permission दिया गया है मतलब इस question का answer क्या होगा option number 2 access control entry में system सुरक्षा के संदर्व में उपयोग करता या समू और संबंध अनुमतियों के बारे में जानकारी होती है access control system में access control की एक entry होती है जिसमें यह जानकारी होती है कि किस user को या किस group को किस resource का access दिया गया है या नहीं दिया गया है तो इस question का answer होगा option number 2 देखते हैं हमारे अगले प्रश्न को next question है linux को किस के द्वहारा बनाया गया है Linux को किसके दौारा बनाया गया है यह बहुत ही basic सा और simple सा question होगा यदि आप हमारे previous वीडियो को देख रहे हैं क्यूंकि हमने अपने previous वीडियो में Linux से सम्मंदित कई परकार के question तयार करे हैं और आज की वीडियो में भी हमने Linux से सम्मंदित एक question को समझा था वहाँ पर हमने यह question भी तयार किया था Linux क्या है? Linux एक operating system है Linux एक system software है Linux एक free software है Linux एक open source software भी है Linux को leaner store walls के द्वारा 1991 में बनाया गया था इस question का answer होगा option number A Linux को leaner store walls के द्वारा बनाया गया है और कब बनाया गया था? 1991 में तो इस question का answer होगा option number A Linux तोर बोल्स देखते हैं हमारे next question को next question है यदि आप अपनी screen के content को चित्र के रूप में print करना चाहते हैं तो किस बटन का उपियोग करेंगे? यदि आप अपनी screen के content को content मतलब जानकारी को चित्र के रूप में print करना चाहते हैं तो किस बटन का उपियोग करेंगे? हमसे question पूछा गया है कि आपके computer screen पर अभी जो भी जानकारी open है जो भी जानकारी सो हो रही है यदि आप उसको एक चित्र के रूप में print करना चाहते हैं तो आपको keyword से कौन सा button press करना होगा? हमारे keyword में एक key होती है print screen की print screen की या किसी-किसी keyword में sort में PS भी लिखा होता है print screen की या PS की एक ऐसी key है जो screen पर सो होने वाले content का screen sort ले लेती है जैसे आप mobile में screen sort लेते हैं इसी प्रकार से computer screen पर जो भी जानकारी अभी open है जो भी content सो हो रहा है हम print screen या PS की का use कर सकते हैं तो इस question का answer होगा option number भी print screen देखते हैं हमारे अगले प्रेश्ण को next question है निमने लिखित में से कौन सा printer का एक प्रकार नहीं है यह question भी printer से सम्बंदित है हमें चार option दिये गए है और हमसे पूछा गया है निमने लिखित में से कौन सा printer का एक प्रकार नहीं है printer क्या है printer एक output device है जो की हमें hard copy output प्रिदान करता है printer के दो type होते है impact printer और non impact printer impact printer printing करते समय sound अधिक करते हैं जबकि non impact printer printing करते समय sound कम करते हैं हमसे पूछा गया है दिये गए option में से कौन सा printer का प्रिकार नहीं है option number A है inkjet inkjet तो printer का प्रिकार है laser लेजर भी printer का प्रिकार है ploater भी printer का प्रिकार है ploater ploater एक बड़ी size का printer होता है जिसका उपयोग hard copy output प्रिंट करने के लिए किया जाता है ploater के द्वारा large size के output को high quality में print किया जाता है ploater के द्वारा flex, banner hoardings print किये जाते हैं तो ploater भी printer का टाइप है जो कि हमें hard copy output प्रिदान करता है large size के output को high quality में print करने के लिए ploater का यूज किया जाता है मतलब inkjet laser और ploater यह तीनों ही printer के टाइप है लेकिन scanner scanner printer का टाइप नहीं है scanner तो एक input device होती है जबकि printer एक output device है scanner एक input device है जिसका उपयोग किसी document को, किसी image को किसी letter को scan करने के लिए किया जाता है scanner के द्वारा हम hard copy output को soft copy output में बदल सकते हैं hard copy output मतलब ऐसा output जो paper पर print है paper पर print होने वाला output कहलाता है hard copy output उसको हम scanner से scan करके computer में input कर सकते हैं मतलब soft copy में बदल सकते हैं तो scanner एक input device है जो कि hard copy output को soft copy में बदल देता है तो इस question का answer होगा option number D scanner printer का प्रिकार नहीं है तो आज की वीडियो में हमने CPCT exam के लिए computer से संबंदित 20 important questions को समझा जब हम एक question को समझते हैं तो उससे संबंदित हमें कई प्रिकार के और भी question तयार करने मिलते हैं आप सभी questions को पढ़ें समझें यदि आपका कोई question है कोई doubt है तो comment section में जरूर पूछें वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like करें ज़्यादा से ज़्यादा से एर करें मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यबाद